दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हमारे हाथ में बुध पर्वत का कितना महत्व है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बुध पर्वत उभार लिए हुए हो तो उसका क्या प्रभाव होगा। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बुध पर्वत दबा हुआ हो तो उसका क्या प्रभाव होगा। बुध प्रधान व्यक्ति कैसा जीवन व्यतीत करते हैं, ये सब जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और ऐसी ही हस्तरेखा व ज्योतिष से जुड़ी जानकारी पाने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व अपने दोस्तों में शेयर करें। तो दोस्तों देर न करते हुए आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारे हाथ में बुध पर्वत कनिष्ठिका उंगली के मूल में स्थित होता है। यह पर्वत हस्तरेखा विज्ञान में इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह भौतिक समृद्धि से आंका जाता है। बुध प्रधान व्यक्ति जिस कार्य को प्रारंभ करते हैं उसे पूर्ण करके मानते हैं। ऐसे व्यक्ति बालू से भी पैसा कमाना जानते हैं। तीव्र बुद्धि के शोध कार्य करने वाले, अन्वेषक, श्रेष्ठ वक्ता, परिस्थितियों से समझौता करने वाले, योजनाबद्ध जीवन यापन करने वाले तथा विनोदी स्वभाव के ऐसे लोग होते हैं। व्यापारिक क्षेत्र में ये लोग विशेष सफलता प्राप्त करते हैं। ऐसे व्यक्ति धन प्राप्ति हेतु अपराध करने से भी नहीं चूकते हैं। यद्यपि कई बार कानून से ऐसे लोग बचते रहते हैं। यह लोग धूर्त, धोखेबाज, विश्वासघाती, चालाक एवं स्वार्थी होते हैं। यदि यह पर्वत सामान्य विकसित है तथा वर्ग के आकार का है, वर्ग का चिन्ह भी है, तो व्यक्ति उच्च स्तर के अपराधी होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ठग एवं अपराधी होते हैं। तस्करों के हाथों में भी ऐसा चिन्ह पाया जाता है। ऐसे व्यक्ति समाज की परवाह नहीं करते, कानून में इनका विश्वास नहीं होता है। वाक चातुर्य से प्रत्येक स्थल पर अपना कार्य येन केन प्रकारेण बना लेते हैं। यह जीवन में सही की अपेक्षा गलत मार्ग का ही चयन करते हैं। कानूनी दृष्टि से भले ही अपराधी ना हो, किंतु स्वभाव से अपराधी होते हैं। आर्थिक प्रगति हेतु कुछ भी करने को तत्पर रहते हैं। भौतिकता ही इनके जीवन का मूल उद्देश्य रहता है। जिन हथेलियों में बुध पर्वत सही रूप से विकसित होता है वे व्यक्ति श्रेष्ठ मनोवैज्ञानिक और व्यवहार कुशल होते हैं। सामने वाले व्यक्ति को प्रभावित करके अपना कार्य करवाने की इनमें क्षमता होती है। ये सदैव अवसर की खोज में रहते हैं और समय पर अपना कार्य पूर्ण करने से नहीं चूकते हैं। ऐसा व्यक्ति चालाक व चतुर होता है। व्यापारिक कार्यों में श्रेष्ठ व्यापारी, वकील, चिकित्सक, पत्रकार तथा नेता होते हैं।
जिन हथेलियों में बुध पर्वत अत्यंत उभरा हुआ हो, वह धन संचय करने में लगे रहते हैं, धन के पीछे पागल रहते हैं, भले उसके लिए उन्हें कोई जघन्य अपराध करना पड़े। जिन हथेलियों में बुध पर्वत सामान उठा हुआ होता है, वे पूर्ण भौतिकवादी होते हैं। ये लोग भी उचित अनुचित साधनों से धन संग्रह करते हैं। ऐसे व्यक्ति समाज में अपना विद्वत्तापूर्ण एवं धार्मिक रूप दर्शाते हैं। गणित, विज्ञान, दर्शन, वकालत आदि इनके प्रिय विषय होते हैं। ये जीवन में श्रेष्ठ वकील, डॉक्टर, अभिनेता, व्यापारी और लेखक होते हैं। लेखन के क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त करते हैं। प्रेम के क्षेत्र में भी ये लोग व्यवहारिक संबंध ही रखते हैं। इनके प्रेम में गंभीर्य नहीं होता है। स्वार्थ और धूर्तता अधिक होती है। इनके संबंध वासनात्मक भी होते हैं, मानसिक और भावनात्मक नहीं होते हैं। जिनका बुद्ध क्षेत्र अत्यंत विकसित होता है, वे हास्यप्रिय एवं हास्य कलाकार भी होते हैं। बुद्ध स्नायु विकार, उदार विकार, त्वचा विकार आदि देता है। यदि बुध पर्वत का झुकाव सूर्य पर्वत की ओर है तो व्यक्ति जीवन में सरलता से सफलताएँ प्राप्त करता है। ऐसे व्यक्ति ईमानदार, अल्प स्वार्थी, व्यवहार कुशल, परोपकारी, शिक्षित, विनोदी, लेखक और साहित्यकार होते हैं। यदि साथ में हथेली लचीली भी है तो वह व्यक्ति पूर्ण भौतिक सुख भी प्राप्त करता है और उसके जीवन में आर्थिक अभाव नहीं रहता। ऐसे व्यक्ति नवीन आविष्कार करते हैं, किंतु यदि हथेली में बुध पर्वत का अभाव है तो व्यक्ति आर्थिक संघर्ष में ही जीवन यापन करता है। यदि बुध पर्वत उभार लिए हुए है और कनिष्ठिका उंगली का सिरा नुकीला है तो यह व्यक्ति श्रेष्ठ व्यापारी होगा। यदि वर्गाकार सिरा है तो तर्कशील वकील होगा। यदि चपटा सिरा है तो वह श्रेष्ठ वक्ता होगा और उसे जीवन में अनेक बार आकस्मिक धन लाभ होगा। यदि कनिष्ठिका उंगली गांठदार है और टेढ़ी है तो व्यक्ति दृढ़ संकल्पी, चतुर और असत्यभाषी भी होता है। बुध पर्वत के साथ ही यदि सभी उंगलियाँ लंबी हैं तो ऐसे व्यक्ति के कई स्त्रियों से अवैध संबंध रहते हैं। यदि बुध पर्वत हथेली के बाहरी ओर झुका हुआ है तो ऐसा व्यक्ति व्यापारिक क्षेत्र में विशेष सफलता अर्जित करता है। बुध पर्वत पर यदि एक सीधी रेखा है तो उस व्यक्ति को आर्थिक रूप से विशेष सफलता मिलती है। बुध पर्वत पर यदि दो से छह रेखाएँ तक हैं तो ऐसा व्यक्ति ज्योतिष और चिकित्सा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करता है। अगर बुध पर्वत पर त्रिभुज का चिन्ह है तो व्यक्ति विज्ञान और व्यापार के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करता है तथा आयात और निर्यात के व्यवसाय में सफलता मिलती है। यदि बुध पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह है तो व्यक्ति कभी भी विश्वसनीय नहीं हो सकता। वह कूटनीतिक व्यापार में रहता है, धोखेबाजी और ठगी का कार्य भी करता है। यदि बुध पर्वत पर काला तिल है तो व्यवसाय में हानि उठाता है। यदि बुध पर्वत पर वृत्त का चिन्ह है तो व्यापार में सफलता प्राप्त करता है, किंतु उसकी मृत्यु जहर से होती है।
यदि बुध पर्वत पर द्वीप का चिन्ह है तो ऐसा व्यक्ति व्यापार में हानि और समाज में निंदनीय जीवन व्यतीत करता है। यदि बुध पर्वत पर वर्ग का चिन्ह है तो ऐसा व्यक्ति अपराधी होता है, किंतु वह जेल जाने से बच जाता है। यदि बुध पर्वत पर जाल का चिन्ह है तो अपने किए गए कार्यों पर व्यक्ति पश्चाताप करता है। यदि बुध पर्वत पर नक्षत्र का चिन्ह है तो ऐसा व्यक्ति सफल व्यापारी रहता है, साहित्य व लेखन कार्य में भी उसे ख्याति मिलती है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे।